वो अपने लिए रहेगी 2015, जिसके ऑब्जेक्ट हैं, अगर कोई भी इंडस्ट्रीज है जो खनिज आधारित हो, अगर वो स्थापित की जाएगी तो उसका जो मेन ऑब्जेक्ट या टारगेटेड जो एरिया रहेगा वो या तो ट्राइबल एरिया या जो बैकवर्ड एरियाज हैं, अर्थात ऐसे उद्योग जो मुख्यतः खनिजों पर आधारित हैं उन्हें आदिवासी या पिछड़े क्षेत्रों में स्थापित किया जाएगा। ये इस खनिज नीति का मुख्य उद्देश्य था। तो latest minerals, minerals based industries will be established in tribal backward areas. मुख्यतः खनिज आधारित जो नवीनतम उद्योग होंगे जो मिनरल्स पे डिपेंड करेंगे उनको आदिवासी या पिछड़े क्षेत्रों में स्थापित किया जाएगा। अब जो मिनरल्स पॉलिसी है इसके कुछ ऐसे प्रोविजन है जो पुराने वाली मिनरल्स पॉलिसी है उसमें नहीं रहे, या कुछ ऐसे प्रोविजन है जिनको बार-बार रिपीट किया जाता है। तो एक ऐसा प्रोविजन जो पॉइंट नंबर फर्स्ट के रूप में इंडिकेट है इसमें, यह वाला part scientific production of minerals, इसका मीनिंग है कि हमें खनिजों का यूज या इसका जो यूटिलाइजेशन है वो इतना ही करना चाहिए जितना हमारे काम में आता है। बाकी जो मिनरल्स हैं उनको फ्यूचर की जो आने वाले हमारे बाद की जो पीढ़ियां हैं उन लोगों के लिए इनको संरक्षित रखा जाए। वैसे इस प्रकार के कॉन्सेप्ट को नाम दिया जाता है सस्टेनेबल डेवलपमेंट, अर्थात खनिजों का संधारणीय विकास या वैज्ञानिक विकास। तो फर्स्ट पॉइंट जो कि लगभग सभी मिनरल्स पॉलिसी में रिपीट होता है ये पॉइंट, तो खनिजों का वैज्ञानिक विदोहन करना। इसके साथ दूसरा पॉइंट है 31 मेजर या प्रिंसिपल और सब प्रिंसिपल मिनरल्स हैं, उनका जो माइनिंग लीज है उसके लिए मिनिमम 4 हेक्टेयर है उसकी रिक्वायरमेंट मानी गई है, अर्थात 31 प्रधान और गौण खनिज हैं उनकी लीज उसी को दी जाएगी जो मिनिमम 4 हेक्टेयर एरिया को कवर करे, अर्थात गवर्नमेंट को इतना पेमेंट कर पाए कि जो 4 हेक्टेयर एरिया जो होगा वो कम से कम 31 जो मिनरल्स होंगे उनके लिए इसको कंपलसरी बनाया गया है, अर्थात 31 खनिजों के खनन पट्टे कम से कम 4 हेक्टेयर पर जारी किए जाएंगे। 31 मेजर प्रिंसिपल मिनरल्स भी यूज कर सकते हैं इसमें, 31 मेजर और प्रिंसिपल और माइनर मिनरल्स और sub principal minerals. Mining lease will be issued in a minimum of 4 hectares. इसके बाद में सैंडस्टोन वाला पार्ट, तो सैंडस्टोन के लिए जो माइनिंग लीज है उसका क्राइटेरिया रखा गया है मिनिमम 1 हेक्टेयर, अर्थात 31 खनिजों में मिनिमम 4 हेक्टेयर और सैंडस्टोन में ये क्राइटेरिया मिनिमम 1 हेक्टेयर। जबकि जो ग्रेवल लीज है अर्थात जो बजरी के खनन पट्टे हैं उसमें दो तरीके की स्केल रहती है, एक मिनिमम और एक मैक्सिमम। जो मिनिमम स्केल है वो 5 हेक्टेयर और जो मैक्सिमम जो लीज जारी की जाएगी वो 50 हेक्टेयर।
इसके बाद में हम देखते हैं नेक्स्ट इलीगल प्रोडक्शन, खनिजों का जो अवैध उत्पादन होता है उसके बारे में पुराने जो प्रोविजन थे उनको चेंज करके, पुराने प्रोविजन में था अगर कोई इलीगल प्रोडक्शन करता है अर्थात अवैध खनन करता है तो उस व्यक्ति को दो साल की सजा और उसके ऊपर पच्चीस हजार रुपये का जुर्माना। वर्तमान में दोनों चीजों को बढ़ा दिया गया है। दो साल की सजा को पांच साल में कन्वर्ट कर दिया गया है और पच्चीस हजार रुपये के जुर्माने को पांच लाख रुपए में कन्वर्ट कर दिया गया है। तो illegal mining will be punishable with a sentence of five years अर्थात पांच साल की सजा and a fine of five lakh rupees, और जो मुख्यतः आर्थिक जो सजा या आर्थिक जो दंड दिया जाएगा वो पांच लाख रुपए का होगा। इसके बाद में mining licence period extended from 15 year to 30 years, अर्थात माइनिंग लाइसेंस है उसका जो पीरियड है उसको एक्सटेंड किया गया है 15 ईयर से 30 इयर्स में। अर्थात जो अपनी माइनिंग होती है उनको चलाने के लिए या जो गाड़ियां होती हैं सामान्यतः उनको चलाने के लिए अपने को एक लाइसेंस की आवश्यकता होती है। तो जो माइनिंग लाइसेंस है उसका एक टाइम पीरियड फिक्स होता था 15 ईयर, उसके बाद उसको रिन्यू करवाना होता। तो यहाँ जो माइनिंग लाइसेंस है उनका जो उप, उप, जो टाइम पीरियड है वो 15 साल से बढ़ा के अभी 30 साल तक किया गया है राजस्थान में। उसके बाद नेक्स्ट होगा lock in period of lottery minerals will be one year. मुख्यतः जो लॉटरी वाले मिनरल्स हैं उनका जो लॉक इन पीरियड है वो एक साल रहेगा। लॉक इन पीरियड का मीनिंग है अगर किसी व्यक्ति को लॉटरी के माध्यम से कोई माइंस मिली है तो वो माइंस वो किसी दूसरे व्यक्ति को ट्रांसफर नहीं कर सकता मिनिमम एक साल तक। तो कम से कम एक साल तक अगर ट्रांसफर नहीं कर सकता, इसका मीनिंग वो एक साल क्या रहेगा, lock in period. <coughs> Sorry, minerals directory will be created to indicate the exact position of minerals और माइंस। राजस्थान में मिनरल्स के लिए एक मिनरल्स डायरेक्टरी जारी की जाएगी। जनरली पहले हम देखते हैं, पहले हमारे घरों के अंदर जो टेलीफोन का कनेक्शन लगता था तो उस टेलीफोन कनेक्शन के साथ <coughs> सॉरी एक बड़ी सी बुक दी जाती थी जिसको अपन कहते थे टेलीफोन डायरेक्टरी, जिसमें कुछ इंपॉर्टेंट तथ्य, फैक्ट या कुछ नंबर हुआ करते थे। तो उसी तरीके से मिनरल्स डिपार्टमेंट ने माइंस के रिकॉर्ड को रखने के लिए और मिनरल्स के रिकॉर्ड को रखने के लिए जो माइंस जो मिनरल्स डायरेक्टरी है, इसका प्रोविज़न इस बार रखा है इन्होंने। नेक्स्ट है जो स्टेट जीडीपी है, उस स्टेट जीडीपी में जो मिनरल्स है, उनका योगदान कंटिन्यू गिरता जा रहा है, अर्थात डिक्रीज हो रहा है। स्टेट जीडीपी में मिनरल्स के योगदान को बढ़ाने के लिए इस नीति में, इस पॉलिसी में बात कही गई है। To increase to increases the contribution of minerals in the state GDP अर्थात स्टेट की जो जीडीपी है या जो इनकम है, उसमें मिनरल्स का जो योगदान है, उसको बढ़ाना है या उसके कंट्रीब्यूशन को है, बढ़ाना है। इसके बाद में मिनरल्स पॉलिसी में एक आती है मार्बल और ग्रेनाइट पॉलिसी। पहले तो इन दोनों स्टोन की जो पॉलिसी है, वो इंडिविजुअल हुआ करती थी अलग अलग होती थी, लेकिन 2002 में 2002 में इन दोनों मिनरल्स की जो स्टोन मिनरल्स हैं, पत्थर वाले खनिज हैं, इनकी पॉलिसी, दो खनिजों की पॉलिसी 2002 ये तभी करनी है जब मार्बल एंड ग्रेनाइट पॉलिसी के नाम से पूछा जाए। इसके बाद में हम देखते हैं विजन 2020 तो विजन 2020 कांग्रेस गवर्नमेंट के द्वारा 1999 में 1999 के अंदर डेट है इसमें 15 अगस्त 1990 उस दिन से इस योजना को लॉन्च किया गया, इस स्कीम को स्टार्ट किया गया। इस स्कीम का जो मेन ऑब्जेक्ट है, जो कहीं ना कहीं हमारी आज जो खनिज नीति है, उनमें इसके ऑब्जेक्ट दिखाई देते हैं। साइंटिफिक प्रोडक्शन ऑफ़ मिनरल्स अर्थात खनिजों का जो वैज्ञानिक विदोहन है, वो किया जाए। नेक्स्ट है to increase the contribution of minerals in state GDP जैसा कि हम सामान्यतः जो नवीनतम खनिज नीति में एक पॉइंट पढ़ के आए थे, उसी पॉइंट को रिपीट किया गया है कि राज्य की जो जीडीपी है, उसमें खनिजों के योगदान को बढ़ाया जाए और खनिज वाले जो क्षेत्र होते हैं या जो मिनरल सेक्टर होते हैं, उन एरियाज़ में जो बेसिक रिक्वायरमेंट है या यूँ कह सकते हैं बेसिक फैसिलिटीज़ हैं, वो उन क्षेत्रों में प्रोवाइड करवाई जाए। तो providing basic facilities in mining sector अर्थात जो खनन क्षेत्र है, उसमें जैसे सड़क का निर्माण, परिवहन है, इलेक्ट्रिसिटी ऊर्जा है या मेडिसिन सर्विस है, आदि आधारभूत सुविधाएँ हैं, उनको उपलब्ध करवाना है। तो मुख्यतः विजन 2020 का ऑब्जेक्ट है, एक तो खनिजों का वैज्ञानिक विदोहन करना, उसके साथ दूसरा है मुख्यतः राजस्थान की जीडीपी है, उसमें मिनरल्स के प्रोडक्शन या इसके उत्पादन को बढ़ावा देना। लास्ट है, इस विजन के तहत जो माइनिंग एरियाज़ होते हैं, उनमें इंफ्रास्ट्रक्चर है, अर्थात सड़कों का जो निर्माण है, वहाँ तक जाने के लिए, वहाँ से आने के लिए, वहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी सर्विस है, वहाँ पे मेडिसिन सर्विस है, अर्थात आधारभूत अवसंरचना है, वो सारी उस सेक्टर में उपलब्ध होनी चाहिए। ये विजन 1999 अर्थात 1999 के अंदर जो जारी किया गया था, जिसे मिनरल्स डिपार्टमेंट में विजन 2020 के नाम से डिस्क्राइब करते हैं।
इसके बाद में नेक्स्ट पॉइंट और लास्ट पॉइंट है इस टॉपिक में मिनरल्स इंस्टीट्यूट, अर्थात खनिजों संबंधित कुछ महत्वपूर्ण संस्थान हैं। उन संस्थान में एक आती है R S M M L. R S M M L का मीनिंग है Rajasthan state mines and minerals limited, अर्थात इसका जो काम है राजस्थान में खान और खनिजों को नियंत्रण करने संबंधित जो कार्य है वो इस डिपार्टमेंट के द्वारा किया जाता है। राजस्थान में मिनरल्स हैं वो मैक्सिमम उदयपुर की ओर हैं, क्योंकि राजस्थान में अधिकांश जो खनिज हैं या मिनरल्स का स्टोर हाउस है वो अरावली को माना जाता है, और अरावली का जो मैक्सिमम एरिया है वो राजस्थान में उदयपुर की ओर, और उसी एरिया में राजस्थान खान एवं खनिज निगम उदयपुर बना हुआ है, जिसको स्टेब्लिश किया गया था 1974 के अंदर। तो इसका हेडक्वार्टर या मुख्यालय जयपुर में, सॉरी उदयपुर में है। जयपुर, जयपुर में इसका एक ऑफिस या कार्यालय माना जाता है, जबकि इसका जो हेडक्वार्टर है या मुख्यालय वो उदयपुर में ही माना जाता है। इसके बाद में हिंदुस्तान जिंक लिमिटेड, अर्थात जो जस्ते के उत्पादन के लिए सेंट्रल गवर्नमेंट का उपक्रम या कंपनी मान सकते हैं अपन, उसका स्टेब्लिश किया गया था उदयपुर की ओर 1966 में, और इसका जो मुख्यालय है वो उदयपुर के देबारी में स्थित है। और इसके द्वारा हिंदुस्तान जिंक लिमिटेड के द्वारा राजस्थान में एक दूसरा इसी के सहयोग से, अर्थात इसके ऊपर प्रेशर बढ़ने के कारण राजस्थान में एक दूसरा जिंक स्मेल्टर प्लांट और स्थापित किया गया, जिसमें फॉरेन इन्वेस्टमेंट या जो विदेशी सहयोग है या फॉरेन कोऑपरेशन है वो ब्रिटेन के द्वारा किया गया। और उदयपुर के जस्ट सामने चित्तौड़ वाला जो पार्ट है, अर्थात चित्तौड़गढ़ वाला पार्ट, जो मेवाड़ का पार्ट जनरली हम कहते हैं, तो उदयपुर के जस्ट सामने मेवाड़ के पार्ट में चित्तौड़गढ़, और चित्तौड़गढ़ में एक इंपॉर्टेंट प्लांट आता है जिसका नाम है चंदेरिया जिंक स्मेल्टर प्लांट, जिसकी लोकेशन चित्तौड़गढ़ डिस्ट्रिक्ट में है और इसे ब्रिटेन के सहयोग से स्थापित किया गया था। और इसका स्टेब्लिशमेंट ईयर जो है, स्थापना वर्ष है वो 2005 है, अर्थात इसके काफी बाद में ये स्थापित हुआ था। तो वर्तमान में जिंक स्मेल्टर के रूप में हिंदुस्तान जिंक लिमिटेड का स्मेल्टर प्लांट है देबारी उदयपुर, जबकि दूसरा केवल जिंक स्मेल्टर के नाम से ही डिफाइन होता है जो चंदेरिया चित्तौड़गढ़ में स्थित है। तो इस लोकेशन को याद रखिए, चंदेरिया जिंक स्मेल्टर प्लांट कौन से डिस्ट्रिक्ट में है, तो चंदेरिया लोकेशन है चित्तौड़गढ़ की। इसके बाद में हिंदुस्तान कॉपर लिमिटेड, अर्थात जो आपका जिंक वाला है, जस्ते वाला है, उसके बिल्कुल अपोजिट उत्तरी अरावली की ओर।
इस्टेब्लिशमेंट इसका जो ईयर है, स्थापना वर्ष जो है 1967, अर्थात हिंदुस्तान जिंक लिमिटेड के next year Hindustan copper limited को स्थापित किया गया था खेतड़ी जयपुर, सॉरी खेतड़ी झुंझुनू वाले पार्ट में। उसके बाद में हम देखते हैं हिंदुस्तान कॉपर लिमिटेड है, इसके कुछ प्रोजेक्ट हैं जो कि झुंझुनू और अलवर की ओर संचालित हैं। तो project of Hindustan copper limited, Hindustan copper limited के जो प्रोजेक्ट हैं वो पहले आपके खनन क्षेत्र में भी आ चुके हैं, जैसे खेतड़ी कॉपर प्रोजेक्ट जो कहाँ पे स्थित है, झुंझुनू के अंदर। नेक्स्ट जो कि आपको मैंने बताया था चांदमारी कॉपर प्रोजेक्ट जो कि मुख्यतः इसी एरिया में है झुंझुनू के अंदर। और एक खोदरीबा कॉपर प्रोडक्शन, ये वाला जो पार्ट है ये है अलवर की ओर, तो इसमें अपन लेते हैं अलवर। तो मुख्यतः हिंदुस्तान कॉपर लिमिटेड के जो प्रोजेक्ट्स हैं उसके अंदर ये तीन प्रमुख प्रोजेक्ट हैं, जिनमें सामान्यतः जो चांदमारी वाला जो लोकेशन है वो इतना नहीं सुना हुआ होता है, जबकि ऊपर वाला जो खेतड़ी है जो कॉपर के लिए देश भर में प्रसिद्ध है, तांबे के लिए, जबकि नीचे वाला खोदरीबा अलवर वाला पार्ट ये भी अधिक फेमस है। चांदमारी जो लोकेशन है ये हमारी कम सुनी हुई होती है, इसलिए इस वाले बीच वाले पॉइंट को राइट टिक कर देना इसमें कि जो कॉपर प्रोजेक्ट है उसमें एक चांदमारी झुंझुनू प्रोजेक्ट भी है। इसके बाद में हम देखते हैं पेट्रोलियम रिफाइनरी। तो पेट्रोलियम रिफाइनरी जो राजस्थान के अंदर प्रस्तावित है या अभी वर्तमान में निर्माणाधीन है, अभी प्रपोजल नहीं, अभी तो फॉर्मेशन प्रोसेस में यानी निर्माण के अंतर्गत है, जो कि बाड़मेर के पंचपदरा के अंदर, पंचपदरा में इसका काम चल रहा है। तो एक तो इसकी जो लोकेशन है ये आपको याद होनी चाहिए, जो कंस्ट्रक्शन साइट है पंचपदरा बाड़मेर, इसका लिए जो बजट है वो स्टार्टिंग के अंदर लगभग बत्तीस हजार करोड़ के आसपास था। उसके बाद इसमें डेटा चालीस हजार करोड़, एट प्रेजेंट इसका जो बजट है वो तैंतालीस हजार एक सौ उनतीस करोड़ रुपए माना जाता है। और इसके अंदर जो कॉपरेशन है रिफाइनरी को बनाने में वो मेनली एचपीसीएल के द्वारा दी जाएगी 74%। और ये जो राजस्थान में रिफाइनरी बन रही है ये देश की 26वीं रिफाइनरी है और राजस्थान का कंट्रीब्यूशन है वो भी 26% है। तो राजस्थान गवर्नमेंट इसके अंदर रिमेनिंग जो परसेंटेज का जो कॉपरेशन है वो करती है, अर्थात एचपीसीएल के मेन राइट्स होते हैं इसके ऊपर। और ये जो रिफाइनरी बनाई जाएगी पंचपदरा बाड़मेर, इसकी जो कैपेसिटी है, इसकी क्षमता जो होगी वो इतना पेट्रोल स्टोर करने की होगी, अर्थात 9 मिलियन मैट्रिक टन, 9 एमएमटी पेट्रोलियम को वो अपने पास रख सकती है। अर्थात एक बहुत बड़ी रिफाइनरी का निर्माण राजस्थान की ओर किया जा रहा है।
इसके बाद में अपनी जो रिफाइनरी है राजस्थान की, उसकी विशेषताएँ क्या हैं? तो हमारे राजस्थान के लिए तो फ़र्स्ट पेट्रोलियम रिफाइनरी है, लेकिन इंडिया के लिए ट्वेंटी सिक्स रिफाइनरी है। तो राजस्थान के लिए इसका इंपॉर्टेंस अधिक है। First refinery of Rajasthan and twenty six refinery of India. यह राजस्थान के लिए पहली और देश के लिए छब्बीसवीं रिफाइनरी है। रिफाइनरी का जो बीएस स्टैंडर्ड है, अर्थात जो भारत स्टैंडर्ड बोला जाता है, जो अपनी गाड़ियाँ चलती हैं, उन गाड़ियों के आजकल कुछ नई गाड़ियाँ आ गई हैं जिनके पीछे बीएस लिखा हुआ रहता है। बीएस का मीनिंग होता है भारत स्टैंडर्ड। भारत स्टैंडर्ड जितना आगे होगा, उन गाड़ियों का जो पॉल्यूशन है, वो या जो इंजन जो है, वो उतना ही अधिक हाईटेक होगा। जैसे अपन मोबाइल सीरीज़ में या डेटा के अंदर जनरली यूज़ करते हैं फोर जी, उससे पहले क्या था? थ्री जी, और इससे अपग्रेड जो जनरेशन आएगी वो आएगी फाइव जी। तो उसी तरीके से जो बी एस मानक स्टैंडर्ड है ये बढ़ते रहते हैं टाइम से। तो the B S standard of this refinery will be six. इस रिफाइनरी का जो भारत स्टैंडर्ड है या जो बी एस मानक है वो कितना है? Six. Petrochemical complex to be setup with refinery. इस रिफाइनरी के साथ अपन पेट्रोकेमिकल जो कॉम्प्लेक्स है उसको भी स्थापित करेंगे। <coughs> सॉरी, देश में जो गुजरात रिफाइनरी है उस गुजरात के अंदर एक जामनगर रिफाइनरी आती है जो रिलायंस की है। उस रिलायंस रिफाइनरी के अंदर भी एक तो पहले रिफाइनरी बनाई गई और रिफाइनरी बनाने के बाद जैसे ही पेट्रोकेमिकल इंडस्ट्रीज हैं उनके इन्वेस्टमेंट की बात हुई तो उन्होंने पेट्रोकेमिकल कॉम्प्लेक्स बनवाया। तो उसी तरीके से राजस्थान रिफाइनरी के साथ साथ ही पेट्रोकेमिकल कॉम्प्लेक्स का काम स्टार्ट हुआ है। और इसका मुख्य जो उद्देश्य होगा, जो पेट्रोकेमिकल जो इंडस्ट्रीज हैं उनमें इन्वेस्टमेंट करवाना राजस्थान को, या राजस्थान में जो कंपनियाँ हैं उनको पेट्रोकेमिकल इंडस्ट्रीज है उसके अंदर लेके आना। अर्थात ना केवल इसमें पेट्रोलियम नेचुरल पेट्रोलियम के साथ जो अन्य पदार्थ उत्पादित होते हैं, पेट्रोल, डीजल, केरोसिन, नेफ्ता, केवल इन्हीं का उत्पादन नहीं किया जाएगा, जबकि इनसे रिलेवेंट जो अदर केमिकल इंडस्ट्रीज हैं उनको भी डेवलप किया जाएगा, जिसके लिए केमिकल कॉम्प्लेक्स को स्टेब्लिश किया जा रहा है। तो इसी के साथ आपका ये जो इम्पोर्टेंट टॉपिक था, अर्थात जो टॉपिक अपन ने स्टार्ट किया था मिनरल्स वाला, ये मिनरल्स वाला टॉपिक अपना कंप्लीट हो गया है। इसमें जो लास्ट वाला जो रिफाइनरी वाला पार्ट है, रिफाइनरी वाले पार्ट पे स्टूडेंट्स को एक क्वेश्चन जो कि एक अप्लाइड क्वेश्चन के रूप में हो सकता है कि राजस्थान में जो रिफाइनरी है उसके सामान्यतः उपयोग क्या है, या एज ए ब्लेसिंग अर्थात रिफाइनरी को एक वरदान के रूप में अपन क्यों मान सकते हैं। तो एक तो रिफाइनरी आने के बाद राजस्थान गवर्नमेंट को एक रेवेन्यू की प्राप्ति होगी।
जो एचपीसीएल यहाँ पेट्रोलियम उत्पादन करेगा या जो पेट्रोलियम प्रोडक्शन होगा, उसमें राजस्थान गवर्नमेंट का एक राजस्व होगा। उसके अलावा यहाँ के जो स्थानीय लोग होंगे बाड़मेर के आसपास या पश्चिमी राजस्थान डेजर्ट वाले एरिया के अंदर, जिनके पास सामान्यतः भूमि कम है या सामान्यतः जो रोज़गार की तलाश में बाहर की ओर माइग्रेट हो जाते हैं, उन लोगों को रिफाइनरी वाले के क्षेत्र में मुख्यतः रोज़गार प्राप्त होंगे। रिफाइनरी आने के बाद में इस क्षेत्र में जो इंफ्रास्ट्रक्चर है पश्चिमी राजस्थान का वो बढ़ेगा, इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट है वो तेज़ी से होगा और एक न्यू इंडस्ट्रियल ईरा अर्थात एक नवीनतम औद्योगिक औद्योगिक युग की शुरुआत होगी। तो पश्चिमी राजस्थान में रिफाइनरी आने के सामान्यतः ये उपयोग आपको लिखने हैं और इन उपयोग के बाद इससे नुकसान क्या होगा? तो रिफाइनरी आई है तो उसके साथ कई केमिकल इंडस्ट्रीज़ अर्थात कई रासायनिक उद्योग भी आएँगे, जिससे धीरे धीरे जो रिफाइनरी से निकलने वाला जो केमिकल है वो लैंड के साथ और अपने जो इन्वायरमेंट है उसके साथ मिक्सअप होता है और उसको पोल्यूटेड करता है। तो रिफाइनरी आने के बाद एक तो हमारे यहाँ सामान्यतः रिफाइनरी जब स्टार्ट हो जाएगी, पेट्रोकेमिकल इंडस्ट्री जब स्टार्ट हो जाएँगी, तो एक तो इन्वायरमेंट प्रॉब्लम स्टार्ट हो जाएँगे अपने, अर्थात पर्यावरण संबंधी जो समस्याएँ हैं वो बढ़ेंगी। उसके अलावा इस क्षेत्र में जैसे जैसे इंडस्ट्रीज़ बढ़ती जाएगी वैसे वैसे मुख्यतः स्थानीय जो पेड़ पौधे होंगे उनकी कटाई स्टार्ट हो जाएगी। इस रिफाइनरी के कारण राजस्थान के अंदर जो मुख्यतः केमिकल वगैरह इस रिफाइनरी से जो निकलेंगे उससे जो लैंड फर्टिलिटी है वो कंटिन्यू डिक्रीज होगी। रिफाइनरी आने के बाद में केमिकल पश्चिमी राजस्थान में जो केमिकल निकलेगा वो पश्चिमी राजस्थान की कुछ प्रमुख नदियाँ हैं जिनके साथ मिक्सअप होगा। जैसे प्रमुख लंबी नदी है पश्चिमी राजस्थान में लूनी, तो वो नदी है वो एक पोल्यूटेड रिवर के रूप में कन्वर्ट हो जाएगी, अर्थात एक प्रदूषित नदी के रूप में वो जानी जाएगी। तो रिफाइनरी आने के हमारे राजस्थान में कई फायदे भी हैं और रिफाइनरी आने के बाद हमें कई तरीके के नुकसान भी होंगे। तो इसके ऊपर एक अप्लाइड क्वेश्चन आपको रिफाइनरी राजस्थान के लिए एज ए ब्लेसिंग और एज ए कस अर्थात एक अभिशाप, लेकिन लास्ट में इस आंसर को आपको पॉजिटिव लेके जाना है क्योंकि राजस्थान सरकार इसको तभी बना रही है जिसके लाभ अधिक हैं। तो इसको लास्ट में पॉजिटिव सेंस के अंदर आपको लास्ट में डिस्कस या निष्कर्ष भी इसमें लिखना है, जो भी आपको मैंने क्वेश्चन बताया था। क्वेश्चन क्या था कि राजस्थान में जो रिफाइनरी है वो एज ए ब्लेसिंग और एज ए कस अर्थात एक वरदान है या एक अभिशाप है, इसको डिफाइन करना होता है। तो इसी पॉइंट्स के साथ इस टॉपिक को हम समाप्त करेंगे। अब नेक्स्ट क्लास जो होगी उसमें अपन न्यू टॉपिक स्टार्ट करेंगे। Thank you.